सब्सक्राइब करें और देखें फ्राइडे एक दिल देहला देने वाली हॉरर स्टोरी बिना घबराए बेल आइकोन प्रेस करना ना भूलें इस कहानी के लेखक है संजय कामली बहुत रात हो गई थी नील पाइक से अपने कर जाने के लिए निकल खुछ दिनों पहले ही उसे ये नई नौकरी लगी थी कभी डेशिफ्ट कभी नाइट शिफ्ट करके वो बहुत ठक जाता था रात के करीब एक बजे नील आफिस से निकला था नाइट शिफ्ट से निकले बहुत सारे लोग उसे हाइवे की तरफ जाते हुए दिखे नील भी उनने शामिल हो गया लेकिन हाइवे से उनके रास्ते अलग हो गए सब लोग अपने अपने रस्ते चले गए वो भी बाइक पर से निकला कुछी देर में नील हाइवे पर आया रात बहुत हो गई थी इसलिए ट्राफिक भी बहुत कम था उसे अपने स्पीड वे बिलकुल कंट्रोल नहीं था कभी कभार ही उसे सामने से कोई कार आती दिखती या फिर ओवर्टिक करती थी अभी उसने में हाइवे छोड़के कच्चा रास्ता पकड़ लिया था वो रास्ता और भी सुनसान था अभी बाइक के हेड लाइट में सिर्फ काला रास्ता दिख रहा था बिलकुल एक काले साग की तरह रात के अंधेरे में वो सननाटा बिलकुल खौफ नाक लग रहा था लेकिन कोई चारा भी तो नहीं था नौकरी चाहिए तो शिफ्ट में काम करना ही पड़ता है वो अपने ही दुन में गाड़ी चला रहा था रास्ता सुनसान होने के कारण नील रास्ते के बीच से गाड़ी चला रहा था कुछी देर में उसका अकेलापन दूर हो गया उसे पीछे से आती हुई गाड़ी का हौन सुनाई दिया उसने उस गाड़ी को साइड दी कुछी समय में एक कपल बाइक पर से उसे ओवरटेक करके चला गया शायद वो पती-पत्नी थे लेकिन एक बात नील के धान में आई कि पीछे पैठी हुई औरत ने साड़ी पहनी थी और उसका पल्लू पीछे वाले पईये से बिलकुल नजदीक था हवा के जोके से वो कभी भी बाइक के पैए में अटक सकता था और अगर वो पल्लू अटक गया तो पता ने क्या अनर्थ हो सकता था नील ने बाइक का स्पीड बढ़ाया और उस बाइक को ओवरटेक करते हुए कहा बेंजी आपका पल्लू पहिये में अटक सकता है ऐसा कहके नील आगे निकर गया नील के मन को एक राहत मिली कि मैंने किसी की मदद की क्योंकि आज कल ऐसे वीडियोज कितने सोशल मीडिया पे आते रहते हैं कि एक लड़की बाइक पे बैठी है और उसका पल्लू बाइक के पहिये में अटक गया दोनों गिर गए और जखमी हो गए ये सोच में नील था कि अचानक वही बाइक वाला फिर से निकल के आगे चला गया लेकिन ये क्या उसकी बीवी कहां गई वो वा नहीं थी कहां गई होगी नील ने गाड़ी का स्पीड बढ़ाय और उसे पूछा बाई साब आपके पीछे बैठी हुई आपकी पतनी कहां गई उनका पल्लू बाइक के पहिये में अटकने वाला था तो मैंने उनको बताया था उस बाईक वाले ने अपनी बाईक साइड में लगाई वैसे नील ने भी अपनी बाईक उसके साइड में लगाई नील ने कहा क्या हुआ भाई साब आपकी बीवी कहा है वो पीछे ही तो बैठी थी ना उस बाइक वाले का पूरा शरीर डर के मारे कपकपाने लगा उसने कुछ नहीं कहा सिर्फ अपनी डर भरी आँखों से पीछे मुड़ के देखा तो वो रास्ता और भी डराव ना लग रहा था नील ने उसे कहा क्या हुआ अप इतना डर हुए क्यों हो वो नील को देखते ही रह गया और फिर उसने पूछा मेरे बाइक पर किससे बैठे देखा आपने मतलब आप उसे नहीं पैचानते मैं जॉब से घर जा रहा था अकेले और मैंने किसी को लिफ्ट भी नहीं दी थी उसकी बाते सुनके नील के रॉंग्टे खड़े होगे दोनोंने एक दूसरे को देखा और एक साथ पीछे देखा तो उन्हें रात की गहराई में एक दुन्दली सी पर्चाई दिखी वो देखते ही दोनों की आँखे खौप से फटी की फटी रह गई उन दोनों का दिल जोर जोर से धड़कने लगा था के तब ही सामने वाली बाइक ने हौन मारा दोनों की मानों सास ही रुख गई दोनों ने फटा फट बाइक स्टार्ट की और तेज रफ्थार से अपने घर की और बढ़ने लगे नील घर पहुचा तो रात के दो बजे थे वो अपने बिस्तर पे लेटा लेकिन उसे नीन नहीं आ रही थी अपने पूरे करियर में उसने ये चीज पहली बार ही देखी थी रह रह के उसके मन में एक ही खयाल आ रहा था क्या मैंने जो देखा वो सच था कितनी बार वो वही रास्ते से गुजरा था लेकिन आज तक उसे ऐसा खौफ नाक अनुभव नहीं हुआ था बाइक पे बैठी वो औरत उसकी लाल साडी कैसे मुम्किन है ये लेकिन ये अनुभव एकदम असली था उसे तो अब अपने खिड़की के परदे भी उस लाल साडी वाली औरत के पल्लू जैसे दिख रहे थे ऐसे लग रहा था कि बार बार कोई उसका नाम पुकार रहा है उसे तो अब खिड़की के और देखने के लिए भी डर लग रहा था जब भी वो परदा हिलता बस उसे वही सब याद आता वो उठा और उसने खिड़की बन कर दी जैसे ही वो मुड़ा उस औरत ने नील के उपर छलांग लगाई नील डर के मारे चिल्लाने लगा देखा तो वो सपना था नील ने सुचा मैं कुछ ज़्यादा ही सोच रहा हूँ और सो गया नील दो दिन काम पे भी नहीं गया लेकिन ऐसा वो कितने दिन तक करने वाला था तीसरे दिन वो काम पे चला गया लेकिन उसका ध्यान काम में नहीं था बार बार वो गड़ी देख रहा था साड़े बारा बज गए शिफ्ट खतम हो गई वो अपने बाइक पे बैठा लेकिन उसके पैर कापने लगे थे सोच सोच में वो कब हाइवे से निकल के कच्चे रास्ते पे आया ये उसे पता ही नहीं चला अब उसे ज़्यादा डर लगने लगा था उसे सब याद आने लगा ये पीछे से एक गाड़ी का हौन सुनाई दिया नील के रॉंग्टे खड़े होए क्या वो औरत फिर से उस आदमी के पीछे बैठी हुई होगी क्या वो मुझे फिर से दिखेगी सिर्फ उसे उसके हार्ट बिट सुनाई दे रहे थे शरीर पूरा पसीना पसीना हो गया था दूसरी बाइक आगे जाने की कोशिश करने लगी नील ने सुचा मैं उसके पीछे देखूंगा ही नहीं लेकिन आखिर उसने पीछे देख ही ले तो उसके पीछे कोई नहीं था नील ने एक राध बरी सास ली उसकी जान में जान आ गई कलेजे का डर अब खतम हो गया था नील ने बाइक वाले के और देखा और थोड़ा स्माइल किया तो उस बाइक वाले ने अपने हेलमेट की काच उपर की और बोला यह उनका पल्लू पहिये में अटक सकता है यह उनका बोला झाल झाल